वाहे गुरुजी का खालसा वाहे गुरुजी की फते जिड़ा आज अपना ए समागम हो रहे हैं इस समवाद एक शाखा हरिंदर संग महबू यादगरी सवावलों हो रहे हैं समवाद सरवातदे पलेलेई बनाई हुई एक सांस था जड़ा एक प्लेट फार्म हईया करवाया जानदा है जिते बक्खो वक्रे ख्याल विचार वाले जड़े बंदेने वो आउंदेने आके अपनी गलबात राख़देने समवाद फलों पहला कई स्माग मों हो चुके राष्टरवाद वारे कई तफसील देवेच काफी तफसील देवेच तैने चार समीनारां लहीं गल हो चुकी है हो तो विना खोर भी बख़ वख्रे जड़े सेमीनार हुंदेने ज़ा बख़ वख्रे पञ्जाब दे इलाके नगे पर आ दे इड़े सराभक से कोई भी आपने इलाके वेच किसे खास बिद वाण दा लेक्छर करवाना चाहूंदा है तो अरेंज भी करे जाने संबाद बलो तो तुसी पदे रे तफसील है जड़ी ओह संबाद बलोग डाट कॉम ते हूँ वेग सक देओ जड़ी यां सारी यां वीडियोज हून गिया अजदे समागम दियां ओह भी संबाद ते अपलोड हो जान गिया हफते के देविच वेच तुसी इस सारे समभात ते वेग सक देओ जाहां सिखस्यास्त.com सिखस्यास्त.info ते ओदे ते वेग सक देओ प्रफैसर हरिंदर सिंग महभूब पंजाबी दे शायर चिंतक वार्तकार इतिहासकार अधे अधे आपक अधे आपको अंग्रेजी देने एसार यहां उनना दे विच अबाउग नी हस्ती सन उनना दा जानम 1937 वी विच लायल पूर जेड़ा अजकल पच्छमी पंजाब विच रह गया इलाका उत्थे होया सी ते ओस्तों बाद हो पंजाबी साहत दे खेतर विच काफी वड़ा कम कीता है जिड़ा कम अकार पक्खों भी अते गुण पक्खों भी दोवा पक्खातों वक्खर है बिलक्खन है अते मान जोग है उनना दियां रचनावा ने सहजे रचयो खालसा जड़ी वार्तक दी कताब है वड़ा कारी कताब है उदे आठ हिस्से ने बड़ी बड़ी इतिहास दी भी कताब है हो एक तरीक के नाड़ दूसरी उनना दी चनादी रात कताब है जीदे विच अगां सत्त कताब माने चनादी रात कवता दी कताब है नजम बेसिकली एकली एलाहि नदर दे पेणड कोई टन पा आगने पहला दूझ्या कोई थरल आते ब्लु वहते हराँ खैले पास्षा कुरू नंग देव जी की घुटो गुरू और आरश्म भैसपशा से ऍरड़ा। साइब नार सवंधत ए तिन हिस्से ने ए उना जिड़ा वड़कारी रचनवाडा महा काव सी ए ओसकताव दे हिस्से ने ए इस तो बिना रूदी आर सी जिड़े उना ने खात लिखे सी प्रफेसर गुर्मक सिंग दे ना ते गुड़े रिष्टेयां दे गुजे रहस ए डाक्टर गुरतारन सिंग दे ना ते जो लिखे खात ने इस तो बिना सिक सुर्थ दी परवाज ए रचनाय उना दी ए वार्तक दिया दे खेतर वेच बड़ी हास्ती बाव पांतनाल सी ते उना नू पढ़न वाले जड़े पाथक ने ओ खास तरहां दे ने तो आम जड़ा पंजाबी पाथका है आम नहीं पढ़न बाला है खास तरहां दे जड़े पाथक ने उना दे ओ पाथक बख्री तरहां दी बोली दे då कि एकिताब यज़ी साहते अकाद्मी दा इनाम मिले हôm नए जब किताब चैनाधी रांते नूHayसोगनवी वेछ साहत अकाद्मी दावार्द स्रकारी जनाम है मैं लागता वीज़े साहत अकाद्मी दा इनाम लेंड़े तिन तरह वंदे हंदे एकता अंतेट ने जिनननु जदो इनाम मिल्दा है ता उनना दी लोकाशा परवानगी हो जन दी है ये थीखल दी दूझ ए नाम दे नाद इनाम्दी परवानगी हो जन दी आ भी ठीक है ते अस तो बिना तीजी तरह बंदे भी हогने ने जीनानु इनाम भी उड़ जानता है पर ओ इनाम मिलन तो पाद भी प्रवान नहीं होने जीड़ा इनाम है क्योंके हिंदोस्ताने विछ इनामा दी बड़ी बख्री तरह दी सियास्ट चाल दी है वोदे विच कई पांत दियां गला हुं दियां ने पर प्रफेसर हरिंदर सेंग महभूब ओ हस्ती ने जिनना दे साहत नू जिनना दी रचना नू इना मिलनतों बाद पंजाबी साहत अकादमी दा जड़ा अवार्ड पॉर्सकार है ओ परमाने को होया हरिंदर सेंग महभूब जड़ी सिखी दी रुहाणियन दी एक तेग दी जड़ी सांजी प्रमपरा है ओ दे शाईर है हाण वोगू ते ओस सांज दे विच जड़ी सिखांदे सामने दिक्कत आईया है और आदनीकता दी आया वड़ी बड़ी ते बारतमान समय वेच जड़ी हिंदुस्तानी आदन जड़ी ओनों भी राद कार दिता एक तरीक के नाड़ ता इस हाल देवेच प्रफेसर हरिंदर सेंग महभू दा वड़ा योगदान है विवनाने साहित दे खेतर वेच अकादमिक्ता दे खेतर वेच ए गाल लेक्यां दी परवान करवाई ए बड़ी वड़ी मानता है ते अज आज दे एस समगम दे विच भेच आड़े कोडे महभू साथ अगरेट महभू साब नेड़े रेन वाड़े जडियां तिन हस्तियां ने जी दे विच प्रफेसर कुलवांत सेंगोरेवाल हो एंँग जी अज जडार आज मेर सेंग जी तर रड़क्तर कामल जी संग य just a तप किसे ना किसे रूप देवेच हरिंदर संग महभूब दी हास्ती नाड उना दी साहत रचना नाड ये जुड़े हो इने तेहोन मैं ज्यादा समान लेंदा होया गुजारश करदां साड़े आज दे पहले विलारे डक्टर कांवल जी सिंग हो रानू डक्टर कांवल जी सिंग गुरू अंगा देव कालेज खडूर साहव देवेच पोस्ट ग्रेजवेट पंजाबी पाग दे मुखी ने ओना ने बिशव साहत दा काभी अधियान कीता होया ते ओ साड़े कोले प्रफेसर हरिंदर संग महभूब दी याद वेच साड़े नाड विचार सांजे करनगे ड खलसा वाहे गुरू जी की फते गरेवाल साब दा एक शेर है जिन्नों महभूब साब ने मी बड़ी कारजोग थान दिती असी कखा मंगूर उल गए बन शहीती का ने दिल्ली दा हर चौंक मेरी बरबाद कहानी जाने महभूब साब औरे बोलना लए जदो मेनों हुकम होया ते फिर काफी कलना ऐसी आसान जिन्हानों समझन लए जिरे स्टूडेंट्स उन्हानों पढ़ देया उन्हानों मुश्कल हों दिया ते उन्हाने टेलिफून करके भी मिलके भी ये कहा के महभूब साब दिया जड़िया टर्म्स या जड़िया टर्मिनालोजिया उन्हाने बनाई है उन्हाने बनाई है उन्हाने परे गल किती जावे उन्हान सारे नों बहुत प्यार परी नम्सकार है क्योंके हर कौम दे कोड़ कोई बटिया हस्तिया दा होना जरूरी होना है तांके ओ कौमा अपने उच्चे अमीर अनुपवनों दुनिया दे सामने बहुतिक रूपच परकट कर सकने तो महभूव साब ने जो ओ कम कीता है ओ बेशक बहुतिक किस्म दाया पर ओ ओ दी जड़ी आत्मा है ओ गुरुगरन साब प्रवटों खुराक हासल कर दी है इसकर के उन्हादे इस कारज नो अप थोड़ा डिफाइन करिये के उन्हाने साधा तरम पर चारतों एक वक्री ली अपनाई गलो सिखी दी कर देने जड़ी सिखी दी गल तरम पर चार वाले यावलों कीती जा रही है ओदे नावलों एक वख्रा रा, एक वख्रा तरीका अपना के उनने जो गल की ती, उदे की कारण ने? उदे कुछ कारण ने के उजड़ी, जड़ी, जड़ी, जड़ी जड़ा इलहाम होंदा है, इदे इदे नल जुड़न दे दो तरीके हैं, जड़ा देवी, चांदन अकाल पुर्खवल्लों तर्तीते पेजा जान दा, तर्म गरंथ जन्हों आपकेने हैं, इक ते है के, कोई बंदा सिद्धा होदी मेर दे के रेवेच आज में, ते ओ, जमें गुरु हरकरिशन पाश्या जी ने काई दे, सेरनों अपनी, सोटी छुहाद दी, ओ मेर दे पीडियां दे वेच ग्यान दी कोई प्रमपरा नहीं, ते ओ, गीता दे अर्थ कर दन्दा है, ए मेर दा आलम है, दुझा आलम है, इंस्टिचूशनलाइजेशन दा, जोदो बंदेनू संस्थागत तौरते, तर्म गरंथ दे, ओस ग्यान दे नाल जोड़े आ जन्दा, महभ वड़ा कम है, शोटा कम नहीं, जड़ी गुरु गरंथ साब दी निराकार ताया, सिक एहसास दी, सिक किरदार दी, सिक इतहास दी, निराकार ताया, एब्स्ट्रेक्शन है जड़ी, उन्हों बंद के उन्हाने पाशादे मेंच ब्यान कीता है, क्योंकि इतला सादा तर्म पर चाह रहा हो, कई वार इन्हीं, जिए सुखम चीजां होंदी हैं, तर्मकरंथ ना जुड़ियां हो यां, इल्हाम ना जुड़ियां हो यां, उन्हों नहीं पकड़ सकता, उदे वेच, सादगी होंदी, उदा थाँ उच्चा है, सादगी दा कौम पहल ताजगी दे एहसास तो विर्वी हो जान दी है, तब फिर कोछ और चीजां दी हैं, उन्हों लोड़ पेंदी थाँ कि अपने गुरू दे, अपने पेगंबर दे, पहल ताजगी वाले एहसास वेचावे, तो मैभू साब दा अपने कामबारे जो कमेंट आ होए है कि मैं अपनी कौम नूँ, गुरू दे एहसास ती, पहल ताजगी दा एहसास देना चाहूं दा सी, जदो गुरू आप दे रूप वे चिते विचर रहे सान, तो उस एहसास दी नेड़ता वे चले और ले उन्हान ने इस सारा कारज की था, बेसिकली महभू साब कवी हन, पर जो लोड सी की बॉलन दी, जहां जवें दा कहलो के मेरी आपड़ी मी समरता इस जदी सी, के मैं सहजे रचे होते ही बेस कराँ का, जड़ी उन्हान दी वारत तक दीकता हुआ, जड़ा उन्हान दी बहुत सारे पसार हान, सारे आं पसारानों एक लेक्चर वज कवर करना तो मैंना दी जड़ी काविक सुखमता वाले पसार है, उन्हान दी वाले कसे समय ते छड़ के, जहां हो सकता है, गरेवाल साथ जड़ी सबंदी, जड़ी ठीक समझाना, जड़ूर कुछ इशारे करना के, तो मैं उन्हान दी जड़ा सहजे रचे हो, जदे वे चुना दी आ जड़ी के, महभूग साब ने गुरु गरंद साब दे जड़े एबस्ट्रेक्ट पसार है, जड़ी उती निराकारता है, जड़ी ओ सुखमता, जड़ी सदा अरन के आन नाल नहीं छोई जान दी, नहीं पकड़ी जान दी, उन्हान फड़न दे लई एक केलों के साथी मदद कारम दे लई, यह सारा अपना सिस्टम उपना है, तो एक पॉइंट में नहीं लग दा, उन्हान दे कारज दा, दूसरा कारज सी के, जड़ों वेस्टन नॉलेच जड़ी या, जड़ी वेस्टन फिलोसफी या, ओ यथे संस्थागत रूप वेच अपने पैर जमों दी या, और सानुम उदे वेच पढ़ देया, काफी लंबा अर्सा हो गया है, उदे नाड तर्मगरंत दी समझ दे वेच कुछ नुक्स पैजन देया, तेक बहुत सारे ऐसे सवाल खड़े हो जन देया, जिनना दा जवाब उस फलसफे वे चोनी लब दा, पच्छमी फलसफे वे चो पच्छमी दर्शन दी कोशिश कर दिया, जिदा करके उननों सही जवाब भी ने मिल देया, और पटकन वाद दिया, तो महभूस साब ने पच्छमी दर्शन नु बहुत निठ के समझ आ, और उदे नाल पैदा हो नवाले रोगा नु समझ आ, ते होर जड़े उदे नाल उत जवाब होली होली दिसने शुरू हो जान दे, तीसरा जड़ा नुक्ता है, हो है के महभूब साब गुरू बेंबनों सेख सुर्त वेच सलामत करना चांदे, भी गुरू बेंबनों गौन दे, जड़ा इतहास के तोर ते साठे कोल साधन मजूद ने, जवे इतहास गुरू बेंबन वरनन कर दा ताया, जहाँ बिरतान्तक रूप साठे कोला गुरू बेंबनने करना बड़े है, उनना दे कोज़ आँ सिमावा आँ, कोज़ आँ लिमिटेशन्स है जड़िया है महभूब साब तो आपके नाजल हो या है जो जहानों समझा लगी है उनने फिरू बें बदी सलामती जलाई ए महा कावर जाए नालती ना जाए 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 जे रचे वचवच उना ने पहला उसारा परबान जाए जाए वचार दे फिलोसोफी दे ताउर ते उसस्टेम टाइज कीता एक होर लुकता बड़ा इंपोर्टन जाए उना दे स्बनदी में लगता है के महभू साब ने इसलाम दा जाए कोल दुनिया दे जाए इनसानी अनुबवया उदे वेचे रुछानी तोरते जोगदान है इसलाम दा वो दा ठीक मुलंकन कीता है जा ठीक थाँ जती है वो दा मुल पाया कि इसलाम दा की जोगदान है इंसान दे रुहानी अनभाव दे मिच ते लास्ट जेड़ा नुक्ता इंपोर्टन्ट में लगया बहुत सारे मैं छाड़ भी रहा हैं क्योंकि अपने लेक्शियर नो आप माइंड आप भी करना है वो है के मैबू साब गुर्मत व्यक्ख्या दे लई गुर्बानी दी व्यक्ख्या दे लई को जो सेद्धा महिया करते गुर्बानी व्यक्ख्या होने मी हो रही है पहला तो हुन्दी आई ये माराज दे बेले तो शुरू होया है कारज समय समय पे जो तबदीलियां वाप पर दिया रही है उन्हा तबदीलियां दे नाल कई रा वक्रे मन गए तो हुन्दी पीडी गुरू गरांसाव दे अनभवतों काफी वयथते विचरना शुरू कर दो तो उन्हाने गुरुबानी व्याक्या दे लई को सेद़ आनों देतियाने जैसी उनां दां सेद़ दे पालना करिये जा हुनां सेद दे तरन दी कोशिश करिये तब बहुत जल्दी गुरू नेड़ता वेच असी वेचरना शुरू करते ने है इदे विच जो एक गुर्मत व्यक्या था उनना ने इस सारा सिस्टम दे रहे सी इदे विच उनना ने विपरसंसकार दी शिनाकत कीती एक पूरी कताब हो भी है ये वी उसार मैं अज ज़्यादा नहीं शुवागा क्योंके जड़ा वेपरसंसकार है इदे मारतों सुचेत करना लई होना था बहुत यतन सी उचे तब अच्छे तब वेपरसंसकार दी मारतों कौम सुचेत करना जाओंदे किसी भीक्य में ए अचेत तौर ते किसे भी बंदे दे अंदर बढ़ जन्दा है तो दे सोचन दे टांग रबनू मनन दे टांग वोपर भी अपना गलबा पालें दे तो हर एक कारज दे वेचे हर एक खयाल दे वेचे बढ़ जन्दा है तो इस तरह महभू साब ने जड़ी पंथक प्रतिबाया जड़ी पंथक जीनियस पैदा होनी है ओदे लई ए सारे राबनाईने एना उपर चाल लके ए जो उना दे गरंथ हान एना नू पढ़के एक सदारन बुद्धी वाड़ा विद्यार थी एक पंथक जजबे वाड़ा वे दवान बन सकते हैं एक उना दे बड़े आई है जड़ी उना दे कामन दे विच्चों सानों समझ लग दी एक कुछ गला ने महभूस साब नो जो इंट्रोडूस कराओं लई मैं जरूरी समझे हैं आमें के तो अड़े विच्चों कईया नाड़ उना दा निजी ता उरते बासता रहा हुएगा उना दे नाल विच्रन दा मौका मिलिया हुएगा उना दे बहुत सारे इना संकलपां तो एना चीजां तो जानू होगे आप जी पर क्योंके इस जो साड़े जतन हो रहे ने ये दिन आल होर भी बहुत सारे ऐसे सुरुते हन जिना दे नाल असी मुखाटब होंदे हैं इंटरनेट दे जरीए तो इस करके असी एक कोशिश करागे के कोजिक गला सरल रूप बहु अब अबूँ साब देना कॉंसेट्स देसे बन दिया अपन कर लिये तांके जेड़े नमे वे दियार थी मैबूँ साब नो पढ़ना शुरू करना के उननो थोड़ी जी सौख हो जावे तो महबूँ साब ने जिदो इस सारा अपना कारज अरंबिया उनने लगपग चार हजार साल दा इतहास वच्छे है उस चार हजार साल दे इतहास विच कोई भी लतीफ ख्याल कोई भी उच्छा ख्याल कोई भी कीमती गलत अर्टी दे किसे भी कौने विच पैदा हुई है ओदा उनने नोटिस ले चार हजार साल दे इतहास विच रुहनी ताउरते जो भी बक्ष शां इस तर्टी दे इनसानानों होईयाने चाहे हो चीन दे वेच होईयाने चाहे हो इरान दे वेच होईयाने बगदार दे वेच होईयाने काबा दे वेच होईयाने किसे भी खिते वेच होईयाने चाहे हो इसलाम ना सबन दे चाहे हो दाबोट तारम ना सबन दे हिंदू तारम ना सबन दे हर एक उस उचे ख्याल तो महبूब साब वाकफ ने और इन सारियां ख्यालानू ओ एक सिस्ट्म बेच बन जन दे एक महبूब साब दे रा नाल सहम्ती ना रखन वाला विदवान उन्हादी सहम्तीझ नहीं महबूब साब नाल किसी समय होने महबवत रही बाच उनने ने वक्रा राबना लिया, लगपग ब्रोध वाला रा बना लिया पर उननने कमेंट में बहुत आड़ा सांजा करना जा भूना और कि इन ने के महभूब साथ ने समन ने एक करोड़ चीजा कहलार तें जाना तहो एक करोड चीजहानों máy सिस्टम भेच बन सकते सी नी ओना दि समरथा सी बाउदा एक समरथा सी कि उट चोटियां चोटियां चीजानो जिवें एक कमरा बनया रेत दे किन के मिटी दे किन के उएक सिस्टम भेच बज गए छोटिया छोटे बलॉक्स इटां बढ़ियां ते एवड़ा एक कमरा बढ़िया जवेशियों नो सिस्टम बच बनके आज ओदे तो कोई लाब ले रहे हैं इमें महभूब साब ने तर तीदे उत्ते पाइदा हुई हार एक उची सुची चीज नो सिस्टम बच बन देता है ओदे आहीं असी दुनिया दियां उच्चियां परतिबा मैभूब साब निज्जी तोर ते प्लेटो ते कमेंट पड़ो हीगल ते कमेंट पड़ो मुहमदी कबाल ते कमेंट पड़ो ते मुहमद साब दी जड़ी सारी जीवनी है ओदे सबंदी उना दे कमेंट्स पड़ो जवे उनने खालस कुद्रत अकाल फत्य दे रहीं, इन वड़ियां चीजानों नापया तो लिया है, ओ सारी चीजान दा मुल लपादन देने, और हर एक चीज दी लिमिटेशन भी लपादन देने, कि इस तो अगे एचीज नहीं जा सकती, इस तो अगे फिर होर जड़ा देव जिनने वी बड़े विद्वान, चाहे ओ, ताओ इजम दे रूप वेच ने, चाहे ओ, कनफ्यूशिस दा दर्शन है, चाहे होन तक दियां जड़ियां चीज देवेच विद्वेल्मेंट्स होईयां ने, ओ दे सबंदी होना दे बहुत खुबसूर्थ कमेंट्स ने जननों अपने गुरू का अरदे प्रती बनाए होए जिड़े दार्शनिक सिस्टम हैं, ओधे नालों जोड़ के पेश कर देने, जिड़ा महभूव साब ने विश्व फलस्फेदा दियान कीता है, विश्व फलस्फेदे वेचे जिड़ा तर्क है, उसने किवे मनोखनू रुहानी तौरते सक्षणा कीता है, विश्व फलस्फेदे खुबसूर्थ पशाण में हभूव साब ने कीती है, जिड़ो समा मेलदा सी उनना दे दर्शनकारंदा में जिनिकवरी हो सके किते है, तो ओ अपने किताबाँ वाले कमरेच लेके गए, तो काफी ट्रंकां देवेच उ किताबाँ पहियां होयां सी, तो फिर ओ दस देशी ऐस ट्रंक देवेच ग्रीक ट्रेजडी है, जिन्नी ग् एक रंक वेच पही होई है, इदेवेच वेस्टन फिलासिफी है, इदेवेच वेस्ट दाइरा उच्चा साहित है, चाहे हो जमें पाइसाब दस रहे सी के, हार्डी है, दौस्तों बस्की है, टॉल्स्टा है, गोर्की है, इवन के एक सज्जन देवी दुस्या के मैं बहु स इसके वास्ते लिखिये होई है, चोटे चोटी काइदे रूप विच कताबा होँदिया है, पारा के मैं बंदा है, सोना के मैं साफ करीदा, इवी पढ़ दे रिंदे प्लेटो, सुक्राथ, हीगल, कांट, इना बंदियां दे उनना दे बहुत खूबसूर्थ कमेंट्स में उस सारे कमेंट्स अतनी दोह रामा क्योंकि उनना दे बुस्ता कुछ लिखे ही हो इने अधे नाल की लाब होंदा या जोदो कोई मेरे वरकाट नमा पढ़ने वाड़ा स्टूडेंट महभू साब दे रहीं वेस्टन फिलोसफी नाल जोड़दा या ता उनना दा सारा पढ़या होया अनबव उनू परापत हो जान दा उनू दबारा दबारा ओ सारा कोछ नचोड़ ना नहीं पाएगा ओ एक रीडिंग करेगा ते महभू साब दे दसे होए जड़े सिदा आतने ओ जड़ों ओदे सामने रोशन होनगे ता ओसनू वेस्टन फिलोसफी भी ठीक समझ लग जाएगी ते ओदी जड़ी उनता ही है ओभी ठीक समझ लग जाएगी महभू साब बे नियाई नहीं किसे नालवी कर दी जड़ा ओस जड़ी व्यक्तिकत प्रतिबा या चायो पलैटो दी ये चायो कांट दी ये उन्हें जो जोगदान देता ये मनुख दी शुर्थ नू उच्छे लेवल ते जनू उच्छी सुर्थ कहें दे उच्छी सुर्थ तो दा जिनना चलका किसे प्रतिबा नू बज्जा ते उनू जिवें उन्हें अपने सिस्टम वेच टाड़ेया ओधी ठीक पचान करके उधे अपना कमेंट देने कांट बारे हो कहेंदे कि कांट ने तरक नू शुद्ध किता तांके तरक निराकारता वेच पटकन तो बच जावेगा इस बंदी आपके होर उन्हें जड़ा विजाई तरक क्या उधे वालना थोड़ी जी गाल करांगे इवेई उन्हें ने हीगल दे उत्ते कमेंट देता नीट्षे दे कमेंट देता कि इना बंदियां ने वेस्टन फिलोसफी दे उच्चे रूब नू हंडाउंदेया होयां अपनी प्रतिवाद उत्ते कोज ऐसे रोग लाल है जेड़े रोग उन्हें दी मौत दा करन बने जोए नीट्षे वर के बंदेया हो सूसाइट करन वाल जान देया तो महभूसावे दी पछान कर देया हलकी हलकी सुखम सुखम और गलादा नो तो पसूस हो दिया है कि उन्हें उस राहते चलन दा अंत एही होना सी ओ किसे विसमाद दा चलका नहीं दे सके ओ विसमाद उन्हें दी जिन्दगी विचों सानू परापत नहीं होनदा ओ दी वज़ा है कि जेड़े वेस्टन फिलासफी दे रो गया ओ उन्हें दी परतिपा उपर परगट हो रहे है जेड़े करके ओ खोद भी सूसाइट वाजन जा रहे है एसी कुछ गलाज जेड़ियां जेड़ियां वेस्टन फिलासफी नू पढ़दे होयां जो और कि कुछ आसीयां सेदा ने कुछ ऐसे इशारे ने जननो फटके जेड़े बेस्टन फिलासफी नू समझण दे लए तुरे होया वे देयारती ने उना दे लए इस इशारे बहुत मददकार हो सकदे ने और उ बेस्टन फिलासफी नो पढ़के जिदो उनने गुर्मत व्यक्ख्या वाले पास से उनाया जहां गुर्मत कोड़ों अगवाई प्राप्त करनी है उस ग्यान दी रोशनी वेच उस ग्यान दे नाल चल दे होया ता उननों पटकंतों बचाओन लई ए इशारे सहाई होनगे अगर इनन दी थोड़ी थोड़ी समझ लग जावे ता महवाउग सावदा जड़ा बड़ा सिस्टम है ओदी सानों काफी समझ लग जाथी माक्स दा सिस्टम बहुत बरीक बहुत सुकम सिस्टम है टेन वॉलियम वे चोचा पदा दास कैपिटल उदे विचों कोजे कांसेप्ट जड़े जनरलाइज होए जनना नाल लोकान उच्छेती माक्स समझ जाओँदा ओ है गया कमोडिटी सर्पलस वैल्यू या कुछ और इस तरह दे कम्यूनिजम इस जदू इना कॉंसेप्ट्स नो समझ लेंदा बंदा दे उदे लही माक्स सरल हो जन्दा कि मैं जड़े स्रमाइदार है वो आम बंदे दी कमोडिटी दे रही हैं आम बंदे जीवचों पैसे कड लेंदे इस तरह बड़े जड़े ठिंकर होंदे या ओ अपने अनबबनू किसे दार्षनिक टर्मदे वेच टाल दे महबूब साब ने जड़ें टर्मस पाइदा किती हैं एदे लियोना ने दार्षनिक काविक इस्तलाहां शब्द वरते हैं अज़काल जड़े साथे यूनिवर्स्टी पे दियारती पढ़ दे ओए एनु काई दे संकल्पक शब्दावली तो इंग्रेजी जड़े काई दे एनु कंसेप्चियोल टर्मिनालोजी या इस तरह कोशो और हो सगता तो एक ज़ ऐसे सूतर हुंदे या जिनना दे वेचे उनने अपने बशाल अनबवनु सूखम करते हो या संगना करते हो या पर्दता हुंदा जमें दोददी बड़ी मातरा तो आपां खोआ बना लेने या बरफी बना लेने वो बड़ी मातरा जड़ी है ओदे गोण जड़ी बचा जानते है इस तरह ए दासनिक जड़े संकल्प होंदे है जहां जड़ी है टर्मिनौल अजिस होंदी है ए उस बड़े अनबवनु सूखम करन लई सूतरिक करन लई बढ़े होंदी है और जड़ी एक खालस कोदरत ते अकाल फते दो टर्म्स हान एक जथे उनन न न बढ़े अनु सूखम कर दिया है नाल दी नाल एक पैमानना वी हैं पैमानना कहलो जहाँ ओ वट्टा कहलो जेदे नाल ओ पैगंबरा नो तोल दे या ते पैगंबरा नो तोल दे होया ओ गुरू साब दे जीवन उपर इनन नो जड़ी है और ऊसे दिखां दे के देखो एक खालस खुद्रत ती किनी बद मत रहा है देखो एक अकाल फते केंज अपना जलवा दिखा रही है एक खालस खुद्रत ते अकाल फते रुखानी अन्बवनाल जेड़ा इनसान दे जीवन वे तबदिलियां वा पर दियां है अन्हों अधा मुल पाउन लगए और तोलन लगए और वेलुएट कर लगए यह दो पर मनने हैं तो इनना इना दीज़ेड़ी हों दिया और केंदे भी कोई एक एक चीज नहीं है जिन्हों दखाता जावे जिवे साथे कोड़ बहुत सारे चीज़ां और एक ही ने एक चाहा तो समझ लगए जान दीजमें को दोध तो सारे नों पतावन दोध दखाते तो समझ लगए जान दीजमें को दोधे पर एक खालस कुदरत ते अकाल फते एक कई कई शेड्स दे रड़ के ए वड़ा रूप बनदा है कई जरी सूखम तावा उनना दे रड़ नाल जिन्नौन उनन हने कहा के जरा खालस कुदरत ते है एदे छे नक्ष ने जिमें नक्ष फादे हुट। एक टर्मिनालोजी दी कहलो के थोड़ी व्यक्षा करने वाड़ा एक आरज है। वो किन दे के सब तों जड़ा खालस कुद्रत दा पहला नक्षा जदे विच्छों इन पशानेयां जा सकता ओ है गाया उच्छी सुर्त। फिर वो सुर्त दी व्यक्षा कर दे। सुर्तनों समझन लगी जड़ियां होर चीजां पर चलत ने उदे वो लिमिटेशन्स भी बखाऊं दे। जड़ा मनोवगयान हैं मनोवगयान ने को जड़ा टर्म से होजें पैदा केती हैं जमें साइक साइकी जनों गया लिमिटेशन्स दखाऊं दे हैं फिर ओ जड़ा आर्की टाइप जोंगने देता है ओ दियां लिमिटेशन्स दखाऊं दे हैं इवन के ओ मानदियां में लिम अरो साड़े लई मान सब तोनेडे है साड़े मान तोन बट डी चीज आत्मा है वो साड़े तोन दूर है मान तोन छोटी चीज जड़ी है वो साड़ी दे है यो डे नुन छेती रेकॉगणाइस कर दे हैं मानत सूखं ब सार एक देनल जुड़ा होया एक के सिरह देनल जुड़ा होया एक वो दी उधा सिरह निराकार मंडला में उट खोल दा त्य उजडी तरी तो पाफ या। पर जारा सद्ड़ा आजनिता अगले दा माने आजने हैं तो महफूसा केंदेंऋ कि जारा उची सूरत जोज है अगले जारा मन दी सुखमता वेच असी नहीं जान दे जैसा नू मन दे पसारां दी समझ नहीं ते फिर उच्ची सुर्थ नो समझना काफी उखी गाले ते उच्ची सुर्थ उनने कहा के ए तर्टिद बखवख खित्यां मेच पैदा होई ए बचार दे बचार दे रूप वेच भी पैदा हो सकती है बचार दे रूप वेच उननने इस सारे उच्चे विदवान जेड़े ने जेड़े ग्रीक फलस्पेनल जुड़े होई ने चिन्नी फलस्पेनल जुड़े होई ने जा हिंदोस्तान बेच बद्धी फ़लस्पेनल जड़े हुए ने बहुत सारे बड़े वदवाना दे उनाने ओस सिस्टम तो सानू जानू करवाया है जेदे बच उच्छी सोर्त दा परकाश हुंदा देसता है गुरु करण साथ दे वेच पंक्तिया हुंदी है शव्द गुरु सोर्त तोन चेला जड़ी ए पंक्ति उचारन होई है ए शिद्धा दे नाल जो संबाद हो रहे है ओदे संदर बदे वेचे उचारन हुंदी है मेभूब साथ जो दो सिद्धा बारे एक जानकारी दिन्दे है कि सिद्ध कौन ने ओधास दे भी सिद्धा ने अपनी दे दी सूखमता नो जानके दे नो कभू कर लिया ते मन दी सूखमता नो जानके मन नो कभू कर लिया ते मन दी सुखमता दे वेच जे आपा दे तेन चार लेवल बना लिए ते मन दे वेच बोद्ध भी है मन दे वेच मत भी है जिन्हों आपा उपीनियन काल ने नजरीया उद्धा हो मानतों बड़ा भी है हड़न जितहों असी मन दी सुखमता नूँ चाहे मनो ग्यान दी मदा दनाल समझन दी कोशिश करिये चाहे होन तक जो वेच पषबै दे वे इंडियन फ़श पए दे वे जगा हो चुका है उदे रहें समझन दी कोशिश करिये ताँ फिर असी सुर्थ दे काफी नेडले मंडला वच बेचरना शुरू कर सकते हैं कि सुर्थ कैसी शक्ति दाना सुर्थ है इस इदे रही समझ सकते हैं इस प्रोसेस दे रही जिमें अध्यात्मक कमाई करना बाले जरे पुर्शाना उनना सबन दी ऐसी कहलने के इनना दी सुर्थ लगी होई है जान सुर्थ चड़ी होई है एश अब दासी आम अपनी पाशा बेच बरत दें पर महभूब साब उस सुर्थ दा बाओ डिकता औरते नक्षा सानू समझा उन दी कोश्श कर रहे जान दे बी एक उच्ची सुर्थ है दूजी केड़ी सुर्थ है उदे बालने अपन जना हाल दे उच्ची सुर्थ जान दे लूप वेच भी किसे दा किसे जवें कांट दा एक सिस्टम है उदे थाउट दा हीगल दा एक थाउट दा सिस्टम है उदे वेच उच्ची सुर्थ दा कोशी परकाश होया जहां जड़ा चाइनीज फ़ल्सपाया उदे वेच उच्ची सुर्थ दा परकाश होया या जड़े बड़े तर्म दुनिया उपर सुबा पांदेने उनना दे वेच जड़ा उच् सुर्थ एदे स्वंदी उन्हान अधा एक संटैंस आया के उचिछ सुर्थ दे जडी निराकारता है उचिछ सुर्थ दे नेराकारता मन दिया शक्तिया तो बहुत Natürlich है उची सुर्थ दे फला जहां उची सुर्थ जी डी सूखमता या जनी मन दी सूखमता या इदिया सारी शक्तिया नालों बड़ा था रख दिये जी डी साइक एबसॉल्यूट आइडिया स्पिरिट ते प्योर रीजन तों उच्चा दरजा रख दिये उची सुर्थ अपनी हों दा एहसास करूं दीया मनुक नूँ जवे जड़ी खुश्बू है जदो हवावेच फैल जान दीया पर उदा जड़ा मूल सुमाया उनू लबना कई वरी अखा दा है के सुमे तों एखुश्बू फोट रही है इस तरह केंदे ज़े उच्ची सुर्थ तर्तीते है ताँ ओ मनुक दे कर्म विच्चों मी परगट होएगी जो ओ दुनिया दे कर्म कमावेगा ओदे च्चों मी परगट होएगी ओदे बचन वोल विच्चों मी परगट होएगी या तर्म गरंथ विच्छों पर गट होएगी या फिर एनू इत्हास विच्छों देख्या जा सकता तो इस तरह ओ काफी उदारना जा काफी फला ओदा देंदे है उच्छी सुर्थ दा जिदे नाल सानू उच्छी सुर्थ समझ लग जान दी है कि ये वाले जरे कर जहान दूसरे तरह मेंचे जीद उच्छी सुर्थ DO कोई कार ज होया होएगी और देस्दा सानू पषण आज सकती ओक 15 सुर्थ परती बावां पाइदा कर सकती है परती बावां पाथ बता करन दो प्यों के जिवें फिलोसफी देवेच वडियां प्रतिवावान दा ना लेया जान दा लिट्रेचर देवेच वडियां प्रतिवावान दा ना लेया जान दा लिट्रेचर देवेच ग्रीक बिदवान दा पहुन दे समय वेच फ्रांस दे विदवान दा अमरीकी बिदवान दा काफिया ना लेया जा सकता है, तो प्रतिबा नू पैदा कर सकते है उच्छी सुर्थ जिते होवे, लिटरेचर देवेच जबें अपने जिकर करके हटे हैं, दास्तो बसकी है, टॉलस्ट आये है, यह लिटरेचर दिया प्रतिबा हन, इसे तरह जड़ियां जंगां होई आने दुनिया उपर, उना जंगां देवेच भी उच्छी प्रतिबा दा जलवा देश सकता है, तो प्रतिबा नू पैदा करना वाली एक शक्ति है, जिते उच्छी सुर्थ होएगी, उते महान प्रतिबा पैदा होएगी, इक बरीग ते खालस शक्ति वर तर्ज है, और जिते उच्छी सुर्थ पैदा हो जान दी है, ता फिर हो अपने जीवन नू पर बावित शुरू कर दी है, जिते मैं कहलो के, होण दे समय वेचे जमें संचर नेल सिंग जी, वो एक उच्छी सुर्थ दा जलवाया, उनने जीवन नू पर बावित कीता, और जीवन दे बहुत जड़े उच्छे रुतबेयां वाले, उच्छे मरातबे नू हासल करन दी संभावना वाले नौजवान सं, हर तरां दे पं सिदारंता दे बस्ती गल न ही है, जो उच्छी सुर्थ जीवन वेच आजन दी है, फिर उतिहास नू पर बावट कर दी है, इतिहास दीक तर्थ बन दी है, जिनू पशाण आजा सकता है फिर इसे तरह उन्हें ने कहा है कि गीता ते ताओ ए उच्छी सुर्दा परकाश है मतलब कि उच्छी सुर्दा परकाश जे गीता बेचा है ते उदा भी उन्हें ठीक स्थान निश्चित कीता है बचाब कंघे सब्सक्किक, अगले मंडल एक भूरान। आव्पसी नाली ने उच्छी सौर्तों के लिग सलसेわかेंों रेकी नाली मोलते अगले मंडल की एक बन करान में Kुरान में Gour показыв ho Pope嘛 जड़ा मंडल है उची सूर्थतों कि अगले राया पावके उची सूर्थ जड़ी है एज रुकर दी बक्षिश इनसान उपर ज़दो हो जान दी है ओधी जो मारा चाहूंदा है के तिथे कड़ी है सूर्थ मातमान बोद ओधी ओधी कार्थ कड़ी जान दी है अगला मंडल होंदा है तो 20 बंदी होंदाने कुरान गुरू गुर्ण सावन उच्चा स्थान देता है तो थले आपने मंडल होंदाने के बहुत सारे जड़े कला देखत रहा चाहे ओधी चितरकारी यह चाहे बोततर राश्ना है उकेंदे इत्थे वी चलका वाज सकता है उची सुर्थ पर बावत करके जड़ियां तहजी बनाल जड़ियां हुएं चीजायां जड़ियां किसे भी सबेतादे वेच कलातमक पाक्तों जोगदान पौनवालियां जड़ियां दिशावा हुंदियां उची सुर्थ जड़ियां अपने नाल तोर सकती है दूसरा नक्ष जड़ा उनने पेदा खालस कुदरत दा पिशाणयां ओगाजी वजाई तर्क वजाई तर्क नूँ वजाई तर्क कहन दी लोड़ियां करके पईगे जिनने मी तर्क होंदे या जिनने मी दलीलां बन दी लिएयां उनना र cell दूसरा न जासकता जड़ों कोई मेरे बर का सदार हन लेवल दा स्टूडंट दिलीलां बनोनी हैं शुरू करदा थे उन्हों जो तो वड़ावे tämä दिलीलां नों कट दन्दा फिर होली होली सारी दिलीलां कटी जान दी हैं पिर महभू साभ ऐस सारे वरतारे नों फलोसीफाईज कर देखे कि एंजिते फिर कोई तरक नहीं बच सकता फिर जड़ी ना दी वीरानी है इस जिन्दगी नो बरबाद कर रहेगी जिन्दगी जो रस खत्म हो जाएगा मीनिंग नहीं रहेगा कोई भी सित्यता नहीं रहेगी कोई भी फिर किसे गलती कोई पक्याई नहीं रहेगी इस सारे खलानों फिर ओ परदे है कि एक विजई तरक होंदा एक जेतू तरक होंदा है जे दो उत्ते कोई तरक नहीं होंदा जणा जेतु तरक होंधा है फिर अगे ओधी यो फोड़ी थोड़ी वैख्या करते हैं वेखिए ओधी यो जेतु तरक होंधा है ओधी जाड़ अंतम है वेच लगई होंधी यो अंतम है वी आपने आप वेच पाह में एक latest all है कि जदो आपके ने सत्घत नाम तो उजड़गा सात नाम है, ओ रहन वाली चीज़ है, ओ अनतम हैा, बाकी सारा कोज़ नास हो जाएगा, ओ नहीं हो एगा, तक फिर ओ अनतम है, तो तो उजड़गा उज़तों अब्हाल एगियंगे जाना नयां गरस्तिलगा, कि जहां उना दे बिच्चों जिंदगी नो चूस लेगी ते जड़ी चीज अखीर जिंदगी दा सोमा बची रहेगी ओ अकाल पुर्ख वाहिगु दा नेजम है जिन वह पांसाथ नाम केने भी उ सच्चा पाव के उनने मिटना नी हो चूठा नी तो मैं भूसा केंदे के एक टरक जड़ाया ओ अधियातम्क अनवह विच्चों में प्रापत होन्दाएब जमें अकबाल सा हो दा विसतरुदा कमेंट अके जड़ा जोधियातम ना intéressant कि जड़ी अद्यातम कता हन जिग उद्री तरक हन जड़ाया ओधी भी कोई फिलोसफी हन जिग है एए मैं इस करके कह रहे हैं कि जो तो यूनिवस्टी कल्चर आया आया ते जिड़ा अध्यातमक अन्बो वड़ा व्यक्ति होंदाया ओ इस बहुदिक इस सारे ताने बाने दे सामने लगबग रद्ध होई परसनलिटी वज़ों विचर दाया ओ इस करके कि बहुदिक तादे इस परचलत जड़ा प्रोपेगेटेड मॉडल है एदे बचे एक आगया कि जड़े यह दिया तमकतानों मंदनवाड़े इनने कोड़ कोई तरक नहीं होंदा ते जिनकी जड़े तरक नाल चाल दिया ते फे महभूसाब उस स्वाल दा जवाब दिया कि मैं तंसुरू दास किया रहा कि ए बेस्टन फिलोसपी दे आउनल कई रोग भी सुसाइटी वे चाउंदे यह ओ फिर दास दिया कि यह दे कोड़ भी कोई तरक होंदा यह जड़ों नाम दा रास जड़ा यह ओ सड़ी हस् मान दा जड़ा उनके मान धान दा खंड़ाय वे अजड़ के लिट्रेचर कि बिता जान लग पया कि रिष्ट ऐह जोट पाज ए मान दा खंड़ाए काफी चरचा जाए सर०्द फिर दवान बिक्ची पाड़ रहा होंगे तो मान दा खंड़ा हो यह सारा किंका श्ड़ तै क वापस अपने कारवेच आके जमा होना शुरू हो जन्दा ते ओ जिन ग्यान उन्हें हासल कीता आँ ओ ग्यान, बारी ग्यान दे वजहों दे सामने सपष्ट होना शुरू हो जन्दा कि अंदर भी कोई दुनिया है जड़ी इस बारली दुनिया नालों ज़्यादा रौचक गया ज़्यादा नाई में अभी ओदा भी कोई साच है अंदर ली दुनिया दो पाव के मनुख जदों अपने मूल वजूद नाल जोड़ दाया जितों ने सारा फलाह हसल करके एक हस्ती बनाई हों दी आ उस मूल वजूद दा गयान उनु रहासल होना शुरू हों दाया जिनू अगलियां आवस थामाँ बहुत उच्छी आवस थामाँ दे बराम गया करा गया तो उन्हेंने कहा के जड़े अदी आत्मक अन्बव बाले पुर्शहान इना देको बड़ेक तरक हो जदी जाड अंतम है वच लगी हों दिया जदा करके वो जड़ा तरक है वो विजई हों दाय उस तो उपर खोर कोई तरक है ज़ा ज़रा नू रद कर सके क्योंकि होर छोटी अदली जड़िया और रदकिया जा सकती है बस इस लास्ट कने मी आचुनके के लाज़ए्ट हम वजयाी सरक हो जहींते के कौम कोड़ वजयाी सर्क हरता है उदे लिड आ अन् roads सभजा अगार हो удар्ग हर लिए अधैसर सबताथ मेजार Hmm जरी जर्री जर्री riding आम और शखा बीजयाए MTD थार्मी साथी दे सिखां दी जहां एक एक एक्जामपल से दी है कि साड़े गुहरी संग नलुए दी जड़ी साखी वापर दी आ अफगानिस्तान दे विच उनना दी नेतिकता दा पदर जड़ाया ओना दी विजाई तरक करके हुंदा तो केंदे भी कौमा दी सबेता दे मेयार ओना दी विच चलन वाड़े विजाई तरक करके हुंदा एक एदा जड़ा तीसरा नक्ष बियान कर दे है ओ हैगा बेमिसाल साथगी एदी एग्जांपल जविलालो पे जबें जड़े बंदगी करन वाड़े पूर्श होंदे है ते एक जड़ा मॉडरन बंदा हुंदा है ओ दे वेच अग फर्क तान दिसना शुरू हो जून दा है बंदगी करनाल हौली हौली जड़े ओखदर दे कपड़े पहने शुरू हो जन्दे है रांग कटने शुरू हो जन्दे हौली हौली सफेद दस्तार सफेद कपड़े आ जन्दा है बंदा होर कई तरह अडंबर जड़े जिन्दगी वेच चल दे हो कटने शुरू हो जन्दे है जड़ों ओदे उपर किसे भी सब्वेता दे नैतिक निजम ने अपना परदा नहीं पाया हुंदा ओस बेमिसाल सादगी वालनों बदना शुरू करदा है ज़रा अधियात्मक पुर्श हुंदा है अधियात्मक व्यक्ति कोई भी ओकेंदे के इदनार एक बेमिसाल सादगी जड़ी खालस कुदरत दे रही सिर्जी जान दिया एक पासे गुरु साब बादशाद रवेश अखवांदेने एक पासे माच्छी बाड़ दे जंगलां वेच टेंड़ दा सरा नाला के पुंजे आसनला हुदेने एक बेमिसाल सादगी दे एक होर एक्जमपल है बेमिसाल सादगी कौम नो संतुलन बक्ष दिये चौथा जड़ा नक्षए ओ है सिद्ग परबलता सिद्ग परबलता की है कि जड़ों मनुख अपनी हस्तीदों वाकफ होंदाया ते उदे समने इस हस्तीदे मिट जानदा पैह होंदाया ओ इस पैतों तां ही मुक्त हो सकदाया जे उनूं मौत तों पारले किसे जगदा तरवास मिले कि उथे पैगंबर जा गुरू जा ओ देवी इलहाम जेरा सामने जिनूं नातमस्तक है ओ दी बौड़ी करेगा तो कि देखे खालस कुदरत ओ तरवास ओ सिधख बंदे नू बख्ष दी है ओ सिधख कर कई वड़िया जंगा लड़िया जानी है ओ सिधख कर कई वड़ा जीवन जिन्दकी बशे जानता जिए उ सिद्क ना होए ते कोई भी कौम अपना बड़ा जलबाया ओ तरतीते पैदा नहीं कर सकती पंजमाए इदा नहीं दस्याजी विस्माद नक्ष जिए इस cuma अपना बालाओ करना और महापफर को इनझाद निगा дे वे चिकमस्थी आजन और राओ цен ऑना ओ विस्माद ओई हालत करके है जेड़ी विसमादी हालत है ए दर्स उंदी है कि इनने सारे पै ओ सारे डार ओ शंके जेतल है जिना दे नाड मनुक डामाड ओल हुंदा है तो दा करके ओ मस्तिदे आलम पेज तुर दे है तो ए बैस सरल करन दी कोशिश कर रहे हैं इस करके इस सौखी सौखी काल कर रहे है भी एक पांच नक्ष ने, छेवा नक्ष जड़ाया, वो गुर्मुख है, खालस को दरता, गुरु गरंज साथ दोबट या था चीजा ने, एक पासे गुरु आया, एक पासे गुर्मुख है, गुर्मुख हो है जिदे मुख तो गुरु चल लगना पवे, जिदो किसे दे मुख बिच्चों, उदे ने नक्षा बिच्चों, अगली गल उदे बोलना बिच्चों, उदे कर्म बिच्चों, उदे द्वारा इतिहास बिच्चों, पाए गए जोगना बिच्चों, गुरू दा चलका वज्जे, तादो गुर्मुख है, तो ओ केंदे के एप पांच चीजां, ज कि उसी क्युंझ उदासी कर रहें? उग केंथे मैं गूर्मक्धी कौजबर्यद कर रहे है। गुरुनानक साभ जुते कूराण दा कॉस्यांदा.. ऑथे गए जुते गीता दा परकासी उते गए जोगिया नो मिले हर जगा ते उनने गुर्मखदी तलाश कीती इन ये बड़े निजम तर ती आ चुके सी पर गुर्मखदा नो नहीं मिलदा इसकार के उदास ने ये उदासी दा मतलब है तो अदासी गुर्मखदी पाडवे चाह तो गुरू गरंसा वज गुर्मखदी बड पक है वो है विसमाद नक्ष इसे तरह अकाल फते दा मैं बहुत संखेब तास्दियां के तानो अकाल फते दूसरा कंसेप्ट सी का जदे बारे मैं गल करनी सी और केंदे के अकाल फते भी इसे तरह बड़ा एक सूखम पसार रखनवाडा संकल प्या इदे यदे यदिया पांज तरह दिया तेहां कहलो जांँ पांज तरह दिया वक वक जिम्हें एक रंग दिया पांच शेड़ जोन ओके दे भी जेड़ा अनपब जेड़ा ख्याल अंतम है तो दूरी ते वे आप रहा है जेड़े ख्याल नू वजाई तरक नसीब नहीं होया ओदे अंदर जेड इस अकाल फटे दा पहली निशननी है कि जे कोई बादिक तोर ते मारग ते तो रन्डी कोशिश करता है ते ओदे ए छीया सारी धलील ना रद होई ज़या नहीं है ते पठकन दा शिकार हुनदा या ख्याल भी ते ओदी बादिक ता भी तिह फिर उन्हों जे तरवास नही म गोगदा, अदा मतलब है के अकाल फते तो दूरी थे व्याफरे आ, दूरी थे चल रहे है तो अकाल फते पहला क्याम मेरा है, के इन ख्यालान दी पटकर्णनों तर्क दी, तर्क वितर्क दी जड्ी आपस वेच दन दताओया हुआ है इनू खत्म का रंदेवे जोो जोगद ते हुकम दा दिदार करना और जदो जदे सिद्क दी गैर हाजरी वेच बंदा शोड़े जे दोख देवी रबनो अलमे जन्दा है के मेरे जाले में क्यों होंदा है वो सिद्क जदो अधे कोड आ जन्दा है ते फिर अलमे मुख जन्दे है फिर उन्दा हुकम दे दिदार हो जन्दे है एक आल फते तो बगैर नहीं हो सकता जवें बच्चेयां दे टोटे करा के गड़वेच पौना आए शिद्क दी निशानी है एस अधे बडेरिया ने करके बखाया है उन्दा सिद्क सी ते उन्दा सिद्क एस करके सी क्योंके उन्दा ने हुकम दे दिदार कर लिया सी उन्दा ने हुकम दे दिदार एस करके कीता सी के पिछे गुर्णानक साव दी अकाल फते खड़ी सी तुच्चता नू पशान हेट लेओना ते इकरार नाल बंदना कई बार जड़ी बंदे नूं अपनी निमरता या ज़ाँ जड़ी अपने तोच्छ होन दी परबल जानकारी या एही उनूं कई बार रसातल बलदे जन दी या कि मैं इना छोटा या कि मैं इनी वड़ी जी नूं नहीं समझ सकता तो महराज ने जमें बक्षिशा कीतिया ने जमें उनने पिंगलिया नूं पर बते ते चड़ाया या जमें उनने काईदे उते बक्षिश करके उते कोड़ों गीता दयार्त करवा जते या तो उदे नाल एक तरवास बाज़दा या बंदा किसे ये करार नाल बाज़दा या कि मेरा गुरू समराता है इस तुच्चता नो इस छोटी हस्ती नो वड़े मंडना विछ ले जा सकता है उस तो अगए भी खालस वजदा है ये वी ओमें दी हालता है जे में आपा पहला जिकर करके हटे है कि जदों किसे दे वजूद उपर बक्षिश होने शुरू हो जान दी है ताँ फिर ओदा जड़ा सारा जड़ी हस्ती है ओव वजद दे वेचा जान दी है जवे रूमी जड़ा सिलसला पैदा होया वो जे में वर्लिंग सेंट्स जणना कया जान दाज कल वो डांस कर दे या जड़ा नाच कर दे या संगीत दे हुते ओव एक वजद दी एक एकजम्पल है इमें वो भी कहीं थे वजद हो सकता है तो सेख सुरत जड़ी है उनुमी वजद दी बक्षिश होंदी है एक किरतन दे रूपे चे होर एदे जड़ी है वगली है बक्षिशा होंदी है एदी जड़ी पंजमी तेय है ओवी फिर गुर्मक ही है तो गुर्मक ने इना चीजानों तर्तीते पर गट कीता है क्षिश होंदी लिए ऊठसा जड़े होंदी एदो $ auf लेना लेके लेक्लाय करे है गुर्मक ही खालसा सजीआ है जड़े गुर्नानक दी शोवाई रड़े वहें लोग चान जनना दी हस्ती विच्छों गुर्नानक दा नूर चरना शुरु हो गया जिनना दे तुरन फिरन विच्चों जिनना दे चेरें विच्चों गुरूदा चलका वजना शुरू हो गया ओ लोग गुर्मक सन और उना नो ही सोड़ा सोंदे निमेनो खाल सा साज़िया गया तो जिनना महभूब साज़िया सिस्टम है विच्चों सिर्फ आप दो बारे गाल कीती है वो दो ने अकाल फदे ते खालस कुदरत जिनना गुर्मक देवेचा के परकट होंदिया ने जहां हो दी जिनना सारी निराकार ताया वो जिनना साकार रूप तारन कर दी है जिनना एक बजवां सिरीरक रूप मिलदाया ता ओफ एक गुर्मक होंदाया ओही बाच्चों खालसा बनदाया इस करके नो कहा सहजे रच्चों खालसा इस सारा कुछ वाप परंदे लई एक निजम समेदा जो प्रोसेस है उदे बाल इशारा भी सहजे रच्चों खालसा एक कोई खालसा सजना जिदे विच ए दो चीज़ां काम कर रही है ने जिदे विच्चों खालस खुदुरत एकाल फते अपा आज जिकर कीता है अगे समय मिलेगा अकाल पर बक्षिश करें अपा बाकी चीज़ां भी डिसकस करांगे होर भी हैन बहुत सारे सजन जो महभू साव नो बड़े रीजनल पाड़ रहे हैं एक सजन जो अज लेउना भी सी किसे कारणों नहीं आ सके बेसिकलिए सारी इंकलन उना ने करनी हैं जी क्योंके उनना नो आट-टास साल होगे में अब उसाव नो पाड़ दें और काफी उड़ा दी कमान है आज ही खुश करांगे हैं उन बड़े समय वे चो एथे आवजी दे रूबरू होन वाह गुरुजी का खलसा वाह गुरुजी की फद्यू झालब झालब। झाल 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 झाल